हलो फ्रेंट्स तो आज हम हैं गोरगपूर रेलवे इस्टेशन पे फ्रेंट्स आज ये बारिज बहुत जादा हो रहे हैं इसलिए हम प्लेटफॉर्म पे बैठे हुए हैं जो वेटिंग हॉल बना हुआ है और हम इसी ट्रेन से आए हम आपको बता दें कि आज इस बारिज मे पूरा ब्लॉग बनाते हैं कि गोरगपूर जंक्शन जो कुछ भी है यहां पर सब कुछ आपको दिखाते हैं बारिज भैंकर हो रही हैं हम इस जगा पर बैठे हुए हैं अभी बाहर निकलेंगे हम लोग और पूरा वीडियो बनाएंगे और बताएंगे आपको यह कैचर क्या जो लिखा हुआ है फ्रंट गेट है गोरगपूर जंक्शन देखे भाई बारिश जरूर है लेकिन इसकी सुन्दरता जो पहले थी और आज भी है देखे भाई लोगों की आवाज आही तो हरी स्टेशन पर बनी रहते हैं लेकिन भाई देखे इसकी ब्यूट फुल शुंदरता है इसके ब्यूट इसता है जो भाई देखे लाजवाब है भाई लाजवाब कहेंगे आप इसको इसको आप क्या कहेंगे हम जैसे कैच्चर कर रहे तो हमें बगन में यह सामने ही गेट की जो गोरगपूर जंक्शन लिखा हुआ है इसके जश्ट सामने मै मैंने एक छोटा सा पार्क जैसा देखा तो मैंने सुचा कि आपको भी देखाओं कि यह है क्या तो चली देखते हैं यह पार्क जैसा बना हुआ है देखे हमने जब यहां पर कैप्चर किया तो यह एक हाँ वास्तों में एक छोटा सा पार्क जैसा था हलाकि इसको पार्क न अंदर जा सकते हैं क्योंकि आगे यहां पर देख रहे हैं यहां पर आगे एक छोटा सा गेट भी लगा हुआ है और यह गाडियों के पार्किंग जैसा बना हुआ है लेकिन यह पार्किंग नहीं है गाडिया खड़ी हुई है पार्किंग आपको अभी पीछे साड़ यह एक श्टीर कव वेरेवल लगा हुआ है भाई देखे आप इस्टेशन का नजारा देखे बूंदा बांदी है और आइसा नहीं है कि धीमी है भाई तेज है मैं भी भीग रहा हूं मैं भी जानता हूं मैं बता सकता हूं कैमरे पर दोके बूंदे नहीं दिखते होंगे आप भाई देखे बारिस भी है और आपको मैंने बारिस दिखाई भी और लेकिन इंजोय लोग के आवा जाही इस स्टेशन पर लगातार बनी हुए है लगातार भाई आगे एक ये गेट बना था इस गेट के पास भाई देश की आनमान सान ये तिरंगा फहर रहा है ये जो तिर गेट नमबर चार पी लगा हुए हम आपकी पहले जानकारी के लिए बता दें कि ये इस्टेशन बहुत बढ़ा है करीब डेड़ से दो किलो मीटर की रिंज में पाहला हुआ ये इस्टेशन इस्टेशन पर टोटल आठ गेट हैं सुरी साथ गेट हैं जहां तक मैंने देख देख रहे हैं आप इससे आकलन जरूर लगा सकते हैं कि इस्टेशन कितना बड़ा होगा और अगर इससे एक्स्प्लेइन नहीं होता तो आप इस चीज से जरूर समझ जाएंगी कि दुनिया का जो सबसे लंबा प्लेट फॉर्म था इसी इस्टेशन पर था हाला कि अब उस तोड़के उसी प्लेट फॉर्म को दो बना दिया गया है यह सामने एक ट्रेन खड़ी हुई थी हमने कैचर की आपको दिखा रहे हैं यह इस्टेशन जहां पर यह गोरेपूर जंक्शन लिखा हुआ है उसी के सामने जश्ट यह एक ट्रेन खड़ी हुई है जैसा कि मैंने ह और एक वीडियो मताया है कि अगर बड़े स्टेशन होते हैं तो उनके सामने यह पुराने जवाने के ट्रेनों के जो इंजन होते हैं खड़ा कर देते हैं तो इसको भी इंजॉय करिए आप और देखे भाई लाजबाब लग रहे है व्राइट हाला कि लाइट चारों तरफ से आ रहे हैं लेकिन इसमें उतना ज्यादा लाइटिंग नहीं है वरना आपको इस पश्ट देखते हैं और बगल में देखिए बारिस को देखिए और लोगों की आवाज जाही को देखिए बाई लाजबाब है मैं रिकमेंड करूँगा आपको कि आप जब भी गोरक पुराय तो जब गोरकुरब इस्टेशन पर ट्रेंस से उतरे हैं तो उसके बाहर आकि इनज्वाइग गरिए आप गोरकुर के इसिस्टेशन का गोरक चंसन का फिर से आपको मैं दिखाने की कोश करूंगा कि देखे बारिस है लेकिन लोगों की आवाज आई वो भी बगएर चाता के क्यों क्योंकि इंज्वाय कर रहे हैं लोग इतना प्यारा व्यू है अभी आपको आगे दिखाएंगे कि आगी का भी व्यू कितना है हाला कि अगर पूरे स्टेशन को हम केट्चर करेंगे जो की डिएर से दो किलोमेटर में फैला हुआ है तो सायल वीडो हमारा एक घंटे के ऊपर हुआ लेकिन हम आगी जाकर और दिखाते हैं आपको देखे हम इस साइट से आगे हैं गेट नमबर एक की तरफ से फिर आपको द साइं देखें यहां भी वही बिल्डिंगों की जैसा यह आकार बना हुआ यह गड़ियों की पॉर्किंग लके हुए भाई आप क्या कहेंगे आप comment जरू करना कि आपको यह station कैसा लग रहा है और अगर कोई इस station पर गया भी है तो भाई comment जरू करना कि आपको वहाँ जाने का आपका अनुभव क्या था आपके अंदर क्या feeling आये थे क्या सुंदरता के मामले में आपको कैसा लगा गोरगव इस station का यह न जा रहा देखें हम फिर आगे हम सुचा हमने सुचा कि चलिए अब इस्टिशन के जो अंदर जाने की कोसिस करते हैं लेकिन जैसे ही अंदर गय थे फ्रेंट तो सिक्क्योरिटी जादा थी तो उन्होंने कहा कि अंदर का वीडियो नहीं बना सकते तो मैंने मैं खुद फिर से बाहर चल तो देखें सामने देखें वह एक सिडिया बनी हुई है उसे से लोग आते जाते हैं और यह गेट लगा हुए इस तरफ गेट से लोग की आवाज आही लगी हुई है और आप यह जो देख रहे हैं गेट नमबर 5 का नजारा है पांच के सामने का नजारा है भाई देखिए तिरंगा लगा हुआ है गेड नमबर 4 के शामने गेड नमबर 4 के बगल में और देखे भाई यहाँ पर दुकाने भी लगी हुए है और यह होटल वगएरा देखे इस सामने का वी हम दिखा रहे हैं हम इस्टेशन से आउट आ गए हैं बाहर आ गए हैं और यहाँ की होटले व पूरा दिखाने के को सिस्ट करते हैं कि अगर आप कभी आए तो यहाँ पर रुक सकते हैं तो देखें बाई यह रोड है इसमें आवाजा ही वाहनों की लगी हुए है लेकिन आप यह जो साइड में देख रहे हैं यहोटल है कि देखें लोग खाना वाना खा रहे हैं और ब क्युकि एहां से नेपाल भुझ ही दूरी पर है लेकिन आप को होटल का विउ दिखाएंगे यह इस्टेशन की तरफ का व्यू हे और होटल की तरफ की तरफ कर देखे आप कभी भी आगर लेट हो जाए तो इस इस्टेशन के सामने ही जेश्टे सामने ही इदे के होटले बनी हुए यहाँ पर रहने के प्लेस भी हैं तो आप यहाँ पर रह भी सकते हैं तो उमेद करूँगा कि मैंने पूरा वीडियो दिखाया मैंने पूरा गोरकपुर का जंक्सन दिखाया उमेद करूँगा दोस्तों कि आपको ये वीडियो पशंद आया होगा फ्रेंट्स अगर पशंद आया वीडियो थोड़ा सा भी अगर पशंद आया हो तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और जो कुछ भी आपको देखने की इच्छा हो तो एक बार कमेंट जरूर करना क्योंकि मैं नया यूटुबर हूँ लोगों के कमेंट लोगों के सब्सक्राइब करना और लोगों के लाइक से हमें confidence मिलता है और आप जो कुछ भी देखना चाते हैं मैं एक पोसिस फुल करूँगा कि आपको वो चीज दिखाओ जो आप चाहते हैं तो चलिए फ्रंट्स इसी जगह से विदाई लेते हैं और फिर मिलेंगे एक अगले वीडियो में और जो कुछ भी आप वीडियो देखना चाते हैं तो एक बार comment जरूर करना में कोसिस करूँगा उस वीडियो को दिखाने के उस वीडियो वहाँ पर जाकर ब्लॉग बनाने की तो चलिए thank you, thank you very much, सभी को goodbye